आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं आपका चैप्टर नंबर एट Gravitation में, वो है आपका ग्रेविटेशनल potential energy. काफ़ी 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी मैथमेटिकल भी है, इसमें फॉर्मूला भी डिराइव होके आएगा। डेरिवेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है, जो इसकी डेरिवेशन निकल के आती है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं फिर से, मैंने ये बात पहले भी बोली थी कि एनसीईआरटी ने इस चैप्टर में बहुत गड़बड़ मचा रखी है। सीरियसली बताऊँ कि मतलब एनसीईआरटी ने बहुत गंदी तरह से इसमें थ्योरी लिखी हुई है इस चैप्टर में। मतलब उसने कुछ भी करा हुआ है, उसने कहीं भी कोई भी नोटेशन डाल दिया। उसने डब्लू नाम से पहले वो potential energy को डब्लू डब्लू से बुलाता है, बाद में उसी potential energy को वो वी से बुलाता है। समझ नहीं आता कि वो वर्क कैलकुलेट कर रहा है कि वो आपका potential energy, energy कैलकुलेट कर रहा है कि वो वी कैलकुलेट कर रहा है। इसलिए कृपया करके इस चैप्टर को एनसीईआरटी से बिल्कुल पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लैंग्वेज है एनसीईआरटी में, और बहुत ही छोटी छोटी, मतलब बहुत ही छोटी छोटी चीज़ों को उसने बहुत बड़ी तरह से समझा रखा है, और जो चीज़ बड़ी होनी चाहिए, जो कि इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, उसको उसने बहुत छोटे में खत्म कर दिया है। तो बहुत अजीब तरीके से उसने चीज़ें कर रखी है। एक्चुअली में हम बात करें तो potential energy को जनरली हम आज से पहले भी हम यू से रिप्रेजेंट करके आ रहे थे, यू से, कैपिटल यू से, लेकिन इस चैप्टर में उसने इसी चीज़ को कैपिटल वी से रिप्रेजेंट किया है, आई डोंट नो वाई। और कुछ जगह पे उसने इसी को डब्ल्यू से रिप्रेजेंट किया है, लिखा उसने वर्क है और नीचे लिख दिया कि ये potential energy है। तो बड़ी अजीब तरीके से चीज़ें लिखी हुई है, इसलिए हल्का फुल्का हम एनसीईआरटी से अलग चलेंगे। यहाँ पे प्रूफ हम बताएँगे कैसे इसका फॉर्मूला डिराइव करते हैं, बिल्कुल है, लेकिन प्रूफ आपके लिए इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है। तो पहली बात तो ग्रेविटेशनल potential energy, बात Gravitation बाद में करेंगे, पहले बात करते हैं potential energy की। Potential energy हम पहले भी पढ़ के आ चुके हैं, जिसको हम पीई या फिर यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं आपका, ठीक है, इसको हम पहले भी पढ़ के आ चुके हैं। क्या होती है potential energy? It is a kind of a stored energy, जो कि किसी बॉडी के अंदर एनर्जी स्टोर्ड होती है, which is, which can be used to perform some work. ये एक तरह की क्या होती है, स्टोर्ड एनर्जी होती है। दूसरी बात हमने ये बोली थी कि it is defined for, it is defined for conservative forces only. ये आपके जो कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं उनके लिए ही डिफाइन की जाती है। कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में बेटा हम वर्क पावर एनर्जी में डिटेल में पढ़ के आए हैं, ठीक है, तो उनके बारे में आप जाके वहां देख सकते हो। अगर मैं छोटी सी डेफिनेशन आपको बता दूं कंजर्वेटिव फोर्सेस क्या होती है, तो ये ऐसे फोर्सेस होते हैं बाय विच, uh, वर्क डन, ऐसे forces, forces by which work done does not depend on path या पाथ इंडिपेंडेंट। ऐसे फोर्सेस जिनके द्वारा किया गया कार्य आपके रास्ते पर या पाथ पर डिपेंड नहीं करता है, उसको हम बोलते हैं आपका कंजर्वेटिव फोर्स। तो ये इनके लिए डिफाइन होता है। ये छोटी सी चीज मैंने आपको बता दी potential energy की। और एक और बात वो होती है जो हम वहां पढ़ के आए थे कि यू जो होता है, यू तो नहीं, जो आपका, अ, डी यू होता है वो माइनस डब्ल्यू के बराबर होता है। तो ये चीज हम वहां पे पढ़ के आए थे potential energy के बारे में डिटेल में। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब इस चैप्टर में लौट के आते हैं हम Gravitation में। अगर हम इस चैप्टर की बात कर रहे हैं Gravitation की, खास Gravitation की, जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है जो कि F is equal G M one M two by R होता है। ग्रेविटी फोर्स बोलो या ग्रेविटेशनल फोर्स बोलो, जो कि होता है आपका F is equal to G M one M two by R square. This is also a conservative force, this is also a conservative force, क्योंकि ये एक तरह का क्या होता है आपका, एक कंजर्वेटिव फोर्स होता है। तो हम इसके लिए भी क्या डिफाइन कर सकते हैं, we can define, we can define potential energy for it also, और उसी को हम क्या बोलते हैं, वी कैन डिफाइन, कोई डेफिनेशन नहीं है, we can define gravitational potential energy. Conservative forces के लिए आप अपना potential energy डिफाइन करते हो, और जब हम ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए जो हम potential energy डिफाइन करते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, आपका ग्रेविटेशनल potential energy बोलते हैं। चलिए, अगर हमारी बॉडी, अगर हमारी जो बॉडी है it is very near to earth surface, very near to earth surface, very near to earth surface, तो उस केस में ये चीज़ हम पहले पढ़ के आ चुके हैं, ये चीज़ हमने आपके चैप्टर फर्स्ट और सेकंड में हमने ये सब पढ़ रखा है, आपका वर्क बाय एनर्जी में पढ़ा था। तो उस टाइम पे हमें अर्थ कैसी लगती है, फ्लैट लगती है, हॉरिजॉन्टल लगती है। तो अगर अर्थ आपके ऊपर से आप कुछ एच, एच साइड, ये एच बहुत छोटा है, बहुत छोटा है एच, मतलब नियर टू अर्थ सरफेस है, तो ये हम याद करके आए थे कि जो सरफेस होती है उस पर हम potential energy क्या मानते हैं, या इसको हम दूसरे नाम से ग्राउंड भी बोलते थे। ग्राउंड पे जब हम potential energy मानते हैं वो क्या मानते हैं, आपका जीरो मानते हैं। जो अगर ऊपर है तो यहाँ पर हम potential energy क्या मानते हैं, आपकी प्लस एम जी एच मानते हैं। लेकिन अगर हम नीचे आ जाते हैं, बहुत छोटी सी जगह नीचे आते हैं, अगर हम डी नीचे आ गए तो हम यहाँ पे आपकी potential energy क्या मानेंगे, हम माइनस एम जी एच मानते हैं। समझने वाली बात ये थी यहाँ पे कि हम यहाँ पर जब भी potential energy लिखते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए क्या होता है, एक रेफरेंस लेवल होता है या रेफरेंस पॉइंट होता है। इस रेफरेंस पॉइंट पर आप अपनी यू की कोई भी वैल्यू मान सकते हो। बस इस केस में हमने यू की वैल्यू क्या मान के रखी है, जीरो। जीरो मानने से ये फायदा होता है कि हमें दूसरी वैल्यू सीधे सीधे आसानी से लिख सकते हो। पर ये वाला केस सिर्फ तब है जब अर्थ आपके very near to earth surface होती है, सॉरी कोई ऑब्जेक्ट आपका very near to earth surface होता है। लेकिन अगर वो ठीक ठाक डिस्टेंस पे भी हो, अगर वो ठीक ठाक डिस्टेंस पे भी हो, तो मान लीजिए आपकी अर्थ इस तरह से मैंने बड़ी से बना दी, अर्थ का ये क्या हो गया बेटा, सेंटर हो गया, और आपकी अर्थ से वो ठीक ठाक ऊपर है, लेट से ये एच ऊपर है, यहाँ से हर डिस्टेंस को हम लगभग एच ही मान के चलते हैं, लेकिन हमेशा कहाँ से लेते हैं एच, हम ये सरफेस से एच लेके चलते हैं, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होता है, ये तो रेडियस ऑफ अर्थ होता है, ठीक है। अभी के लिए हम ये रेडियस ऑफ अर्थ और इनको अभी नेग्लेक्ट कर देते हैं, नेग्लेक्ट नहीं मतलब हम ये मान लेते हैं कि टोटल डिस्टेंस हम क्या लेके चल रहे हैं, स्मॉल are, ठीक है। यहाँ पे आपका स्मॉल एम है और यहाँ पे आपका कैपिटल एम ई है, ठीक है। अभी के लिए हम ये अर्थ के रिस्पेक्ट में बात ही नहीं करते, अभी हम रैंडम दो उसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी हम रैंडम क्या बात कर रहे हैं, दो ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं कि एक ऑब्जेक्ट है आपका एम वन ऐसे और एक ऑब्जेक्ट है आपका एम टू ऐसे। ऑब्वियसली हम बाद में क्या करेंगे कि हम एम टू को मास ऑफ अर्थ बोल देंगे और एम वन को हम स्मॉल मास बॉडी का मास बोल देंगे। और इनके बीच की दूरी क्या है बेटा, इनके बीच, बीच की दूरी हो जाएगी आपकी स्मॉल are. इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगी आपकी स्मॉल are हो जाएगी। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब मैं जानता हूं कि मेरा जो एफ होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है आपका G M one M two by R square. ठीक है, अब थोड़ा ध्यान देना बेटा क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज निकल के आ रही है यहाँ से। जो आपका एफ का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, G M one M two by R square होता है। वर्क को मैं जानता हूं कि वर्क जब मेरा होता है वो होता है एफ डॉट डी एस बोलता हूं, बस इस केस में मैं डी आर बोलूंगा क्योंकि एक ही बात है, आर ले लो एस ले लो एक्स ले लो कोई बात नहीं। मैं इस तरह से आपका निकाल सकता हूं आपका, अ, निकाल सकता हूं आपका वर्क। तो मैं जब वर्क बेटा यहां से निकालने की कोशिश करता हूं तो ये एफ क्या लिखूंगा मैं, G M one M two by R square और यहाँ पे लिख दिया मैंने डी आर और इसका इंटीग्रेशन करता हूँ। इंटीग्रेशन को आना चाहिए थोड़ा बहुत, मैं आपको इंटीग्रेशन बता भी चुका हूँ बेसिक मैथमेटिक्स के, अ, उसमें। इंटीग्रेशन में क्या होता है, हमें पता है कि हमें x की पावर n का अगर इंटीग्रेशन करना है तो इसका आंसर निकल के आता है बेटा x की power n plus one upon n plus one. ये हमने पढ़ रखा है, नहीं तो आप क्लास ट्वेल्थ में तो बहुत डिटेल में मैथमेटिक्स में इसको पढ़ोगे ही, पर इतना तो आपको आना चाहिए। अगर इस जगह पे मैं निकालना चाहता हूँ तो ये G M one M two ये सब तो क्या बेटा कांस्टेंट हो गए, तो मैं इन सबको क्या निकाल देता हूँ, बाहर निकालता हूँ G M one M two और अंदर क्या बचा आपका one by R square D R. जब इसका मैं इंटीग्रेशन करने की कोशिश करता हूँ तो मैं बोलूँगा कैसे करूँगा, ये इस तरह से समझिए कि यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है आर की power minus two D R, और जब इसका इंटीग्रेशन करके आंसर निकालूंगा तो वो क्या निकल के आएगा आपका, वो आपका निकल के आएगा आर की power minus two plus one divided by minus two plus one. Obviously ये क्या निकल के आ जाएगा आपका, ये निकल के आ जाएगा आपका माइनस वन बाय आर. जल्दी से बताइए मिशा जी, आप क्या आपको ये समझ में आएगा मैंने इंटीग्रेशन किया है यहाँ पे, इंटीग्रेशन कोई दिक्कत तो नहीं?
नहीं सर, समझ।
ठीक है। और फिर मैं यहाँ पे लिमिट भी रखता हूँ, तो लिमिट कहाँ से कहाँ तक होगी भाई, मान लीजिए आप क्या था कि आपका पहले जो ऑब्जेक्ट था वो इससे आर वन की दूरी पे था, ठीक है, और थोड़ी देर बाद क्या होता है, वो थोड़ी देर बाद are to की दूरी पे चला जाता है। ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है ना, जैसे आपका एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रहे हैं हम, तो वैसे पहले मान लीजिए आर वन वन पे था, फिर इसको हम are to पे लेके गए, तो यहाँ से मैं लिमिट रख दूंगा आर वन से are to तक। फिर मैं जब इसमें, अ, अ, इसको सॉल्व करके आंसर लिखता हूँ तो इस तरह से इंटीग्रेशन को मैंने बताया भी था, G M one M two और इसका आंसर निकल के आ जाएगा वन अपॉन आर, लेकिन माइनस के साथ में, तो मैं माइनस का साइन यहाँ पे लगा देता हूँ। और यहाँ पे फिर मैंने आपका इंटीग्रेशन किया आर वन से लेके are to तक, और इसमें फिर मैं वैल्यू रख के आपके नेक्स्ट पेज पे निकाल के बताता हूँ। तो यहाँ से आपका निकल के आएगा, जो मैं वर्क निकाल रहा हूँ अभी, वर्क निकल के आएगा आपका यहाँ से Minus G M one M two, और यहाँ पे अपन ने रखा आर पे हम लिमिट रख रहे हैं आपका आर वन से are to. Limit हम रखते हैं ऊपर वाला पहले माइनस नीचे वाला, तो इसको हम रखेंगे, ये निकल के आएगा minus G M one M two, और यहाँ निकल के आ जाएगा आपका one by R two minus one by R one. This will be your work. ये वर्क किया है आपने ग्रेविटेशन के अगेंस्ट, ये ये आपने वर्क किया है, ठीक है, ये वर्क का फॉर्मूला आया है, लेकिन आपके एनसीईआरटी ने इसी को potential energy बोल दिया और बच्चों को बड़ा कंफ्यूज किया है। अब हम निकालने वाले हैं बेटा आपकी potential energy. अब हम potential energy क्या जानते हैं कि D U is equal to क्या होता है आपका माइनस डब्ल्यू होता है। थोड़ा ध्यान देंगे, डी यू क्या होता है आपका माइनस डब्ल्यू होता है। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ से अब मैं डी यू को, डी यू क्या होता है, this is change in potential energy. D U क्या होता है, चेंज इन potential energy. तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ आपका, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ U two minus U one. इसको मैं क्या लिख सकता हूँ आपका U two minus U one भी लिख सकता हूँ। तो मैं लिखूंगा इसको U two minus U one is equal to minus W. अब डब्ल्यू आपने ऊपर निकाल रखा है, ये माइनस और वो माइनस प्लस हो जाएंगे। मैं एक बार पूरा लिख देता हूँ, minus G M one M two, और यहाँ पे क्या हो जाएगा one by R two minus one by R one, इस तरीके से। तो U two minus U one is equal to, ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा G M one M two, यहाँ आ जाएगा one by R two minus one by R one. अब थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीज़ है, बहुत बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली चाहिए। ये फॉर्मूला आपको याद नहीं करना है क्योंकि इस फॉर्म, ये फॉर्मूला जो निकल के आया ना, this formula is of change in gravitational potential energy. ये आपका चेंज इन potential energy का फॉर्मूला, ये potential energy का फॉर्मूला नहीं है। लेकिन लाइकवाइज मैं अगर बात करूं कि अगर आपको potential energy निकालनी है, अगर आपको क्या निकालनी है, अगर आपको निकालनी है बेटा potential energy, तो आपको मानना पड़ेगा एक रेफरेंस। क्या मानना पड़ेगा, एक रेफरेंस मानेगा। इसलिए रेफरेंस कैसे मान रहे हैं इस पर ध्यान देना, बहुत बड़ी चीज बताने जा रहा हूं यहाँ पे मैं, क्योंकि ये उसकी तरह नहीं है कि आपने एमजीएच की तरह ग्राउंड पे जीरो मान लिया, क्योंकि वहां पे तो छोटे-छोटे वैल्यूज थी आपकी, इसलिए वहां पे ज्यादा बात नहीं करते। यहाँ पर मैं बात करूंगा रेफरेंस की, ध्यान दें, यहाँ पे मैं बात करता हूं आपकी रेफरेंस की। तो रेफरेंस मैं कैसे चलूंगा उस पर ध्यान देंगे अपन। देखिए, तो मैं मानता हूं कि at, at, at R tends to infinity, at R tends to infinity, वहां पर मैं potential energy due to gravity की वैल्यू क्या मान लूंगा, जीरो मान लूंगा। बस इस पे ध्यान देना, at R tends to infinity. अब मैं बताता हूं ऐसा क्यों, ठीक है, ये रीजन, इसका कोई रीजन नहीं दे रखा आपकी बुक में, फिर से बता दूं, कोई रीजन नहीं दे रखा बुक में, ऐसे उठा के बस लिख दिया उन्होंने, ठीक है। अब क्यों लिखा और कैसे लिखा वो एग्जैक्टली इसकी मैं उसका रीजन बताता हूँ। एक्चुअली में अगर आप कभी आईआईटी की कोचिंग करोगे या आईआईटी के बारे में पढ़ाई करोगे ना, तो कभी भी आईआईटी में पढ़ाने के दौरान या जेई के पढ़ाने के दौरान या नीट में पढ़ाने, कोई भी टीचर, दुनिया का टीचर Gravitation पहले नहीं पढ़ाता।
वो Gravitation क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस मान के पढ़ाते हैं, प्लस वो आपका Gravitation पढ़ाते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के बाद में। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एक चैप्टर है आपका क्लास ट्वेल्थ का, पहले वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ाते हैं, उसके बाद वो क्या पढ़ाते हैं, आपका Gravitation पढ़ाते हैं। बिकॉज इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में potential energy, पोटेंशियल, इन सब के नाम वहां पे हम इस्तेमाल करते हैं, और, अ, उसके बाद Gravitation में हम हल्का सा उसका यूज करते हैं, बहुत हल्का, हल्का सा। तो दिक्कत यही आ गई है कि एनसीईआरटी ने Gravitation चैप्टर क्लास इलेवेंथ में दे दिया है, लेकिन इसमें जो भी टर्म्स इस्तेमाल होने वाली हैं, जो भी चीजें हम इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पहले पढ़ाई जानी चाहिए, उसके बाद Gravitation पढ़ानी चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली उसने पहले ही बोल दिया है तो हमको पहले पढ़ाना पड़ रहा है, तो उस चक्कर में एनसीईआरटी ने तो कुछ गलतियां कर दी हैं, मतलब जिस तरीके से उसको पढ़ाना चाहिए उस तरीके से उसने नहीं पढ़वा रखा। अब सुनो, तो at R tends to infinity U tends to, ऐसा क्यों है? देखिए मान लीजिए ये आपका एम वन मास है, लेट्स से ये आपका एम वन मास है और यहाँ पे एक एम टू मास है, ध्यान देंगे हम एम टू मास है। तो मैं ये बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि अभी मान लीजिए ये इससे आर वन की दूरी पर है, ये इससे आर वन की दूरी पर है। जो एम वन की अगर हम बात करें, मैं वापस से कुछ बताना चाह रहा हूं, एम वन के आसपास उसकी एक ग्रेविटेशनल फील्ड है। मैं एम वन के आसपास क्या पूछता हूं, इसकी खुद की क्या है, एक ग्रेविटेशनल फील्ड है। ग्रेविटेशनल फील्ड मतलब वो वाला फील्ड या वो वाला एरिया जहां तक इसकी ग्रेविटेशनल रीच है, जहां तक इसमें अगर कोई बॉडी रही, इसकी बॉडी रही तो उसके अंदर आपको ग्रेविटी फोर्स फील होगा। उसके अंदर क्या होगा, आपको ग्रेविटी फोर्स फील होगा। जैसे एग्जांपल के लिए, जैसे जैसे मैं बॉडी से दूर जाता रहूंगा मेरा ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू कम होती जाती है, क्योंकि आर बढ़ता रहता है, वन अपॉन आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है ना। तो जैसे जैसे मेरा, मेरा आर बढ़ेगा वैसे वैसे मेरा एफ कम होता जाएगा। तो जैसे जैसे मैं अपने ऑब्जेक्ट से, इस मास से अपने, इस मास से अपने दूसरे मास को, लेट्स से एम टू मास को, ठीक है, इसको मैं यहाँ से दूर लेके जाता रहूंगा तो मुझे क्या होगा, मुझे इसकी ग्रेविटेशनल फील्ड की जो वैल्यू है वो कम होती जाएगी। मतलब ग्रेविटेशन का जो मुझे इफेक्ट दिख रहा है, जो ग्रेविटेशन की ताकत मुझे दिख रही है वो कम होती जाएगी जैसे जैसे मैं दूर जाऊंगा। और अगर मैं इन्फिनिटी पे पहुंच जाऊं, इनफाइनाइट पे पहुंच जाऊं, तो यहां पर मुझे एम टू पर इस एम वन का कोई फोर्स दिखाई नहीं देगा, यानी मैं इसकी ग्रेविटेशनल फील्ड से क्या हो गया, बाहर हो गया, मुझे उसका कोई कुछ फीलिंग नहीं आएगी। तो यहां पर मैं इसलिए क्या बोलता हूं कि यहां पर मैं potential energy क्या मान लूंगा, आपकी जीरो मान लूंगा। जब आपका आर जो डिस्टेंस है इनके बीच में वो क्या हो गया, इनफाइनाइट हो गया, तब मैं potential energy क्या लेता हूं, जीरो। और इसको हम क्या मानते हैं, रेफरेंस। रेफरेंस लेना बहुत जरूरी है। और जब ये इसके पास था, जब ये इसके पास था तो मैंने उस टाइम पे इसकी potential energy लिखी। अब सुनो, तो जब ये इसके पास है तो मैं बोल सकता हूं कि लेट से जब इसके यहां पर है तो इस आर वन को, क्योंकि जब यहां पास में था तो आर वन था, और ये वाला डिस्टेंस क्या ले लिया मैंने, लेट से इस वाले डिस्टेंस को मैंने ले लिया आर टू, आर टू को मैंने क्या ले लिया, आपका इनफाइनाइट ले लिया, ठीक है। और आर वन को मैंने किसके बराबर ले लिया, लेट से आर के बराबर ले लिया। ध्यान देंगे इस फॉर्मूले में मैंने क्या किया आपका आर, अ, एक सेकेंड, ठीक है। हाँ, इस फॉर्मूले मैंने ऐसे किया कि आर की वैल्यू आर ले ली और उस तरह से मैंने ये सब कुछ, कुछ कर दिया। तो उस तरीके से जब मैं लिखता हूं तो यहां पर मेरा फॉर्मूला क्या निकल के आता है, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, U is equal to minus, ये माइनस आता है due to attraction, G M one M two by R. Very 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 important formula for you. This formula is for gravitational potential energy between two bodies जिनका मास एम वन और एम टू है। ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। दो बॉडी के बीच का क्या है आपका, ये ग्रेविटेशनल potential energy का फॉर्मूला है, ग्रेविटेशनल potential energy. लेकिन मैं फिर से बता दूं, ये फॉर्मूला आप सिर्फ तब लिख पा रहे हो जब आपने रेफरेंस माना है। हमेशा रेफरेंस की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। तो रेफरेंस क्या माना है अपन ने, रेफरेंस माना है अपने कि जब आर आपका टेंड्स टू इन्फिनिटी है तो वहां पे आपकी potential energy की वैल्यू आपने क्या मानी, ये जीरो मानी है। अगर आप ऐसा करके चलते हो, आप अगर ऐसा करके चलते हो तो उस टाइम पे क्या होता है, आपकी potential energy का फॉर्मूला ये निकल के आता है। आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो potential energy का फॉर्मूला क्या हो गया, U is equal to minus G M one M two by R. समझ में आया बेटा ये फॉर्मूला कैसे निकाला मैंने, रेफरेंस वेफरेंस सब समझ में आया, ठीक है।
हाँ जी सर।
प्रूफ आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं फिर से बता दूं, प्रूफ आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि आपकी एनसीईआरटी ने तो बहुत ही गंदा प्रूफ दे रखा है, ठीक है। वो प्रूफ पता नहीं क्यों उसने जबरदस्ती के नाम के प्रूफ दे दिया, उसने देना नहीं चाहिए था इससे अच्छा तो, लेकिन जो एक्चुअल प्रूफ है मैंने वो आपको करवा दिया है। अब एक गड़बड़ ये है, मैं आपको एनसीईआरटी बुक दिखाना चाहता हूँ जानबूझ के, क्योंकि मुझे उसमें एक चीज दिखानी है। एक गड़बड़ ये है कि आपकी ये ये देखो यहाँ पे गड़बड़ क्या की है उसने, यहाँ पे, अ, डब्ल्यू डब्ल्यू बोल रखा है, और डब्ल्यू को उसने फिर क्या बोल दिया, नीचे जाके बोल दिया this is this work done भी बोल रखा है उसने यहाँ पे, और यहाँ पे potential energy बोल दिया उसने। तो बड़ा तो कंफ्यूजिंग हो जाता है बच्चे के लिए समझना। और दूसरी गड़बड़ उसने ये कर दी यहाँ पर ही कि उसने यहाँ पर क्या लिख रखा है कि वी, उसने पहले तो पहले खुद ही देखो यहाँ पे लिख रखा है कि, अ, वी, इसने potential energy को पहले डब्ल्यू से डिनोट कर रखा है, potential energy को डब्ल्यू से डिनोट कर रखा है, और थोड़ी देर बाद उसने क्या किया, potential energy को उसने वी से डिनोट कर दिया। तो बड़ा अजीब सा फैक्टर हो जाता है ये समझना कि एनसीईआरटी मतलब समझाना क्या चाह रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अब देखिए वापस लौट के आते हैं अपने उस पर। तो इसीलिए मैं ना potential energy को हमेशा यू से डिनोट करूंगा, एनसीईआरटी वी से कर रही है, इसलिए कृपया करके अगर कल को यू और वी का लड़ाई हो तो डरना मत, ठीक है। आप समझ जाना कि मैंने यू से कर रखा है। क्यों ऐसा है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में जब हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ते हैं तो वहां पे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक potential energy को यू से करते हैं, और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एक बाद में चीज और आप पढ़ोगे, आप इस चैप्टर में तो नहीं, पर एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल, उसको बेटा हम कैपिटल वी से डिनोट करते हैं। तो पोटेंशियल को हम वी से, पोटेंशियल डिफरेंस होता है इलेक्ट्रिसिटी में, उसको हम वी से डिनोट करते हैं, potential energy को हम यू से करते हैं, वर्क को हम डब्ल्यू से करते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एनसीईआरटी से मैं अलग चलूंगा यहाँ पे, कंफ्यूज नहीं होना है उस चीज को लेके। अगर आपके वी भी लिखा हुआ है तो आप मान लेंगे कि potential energy ही लिखा हुआ है आपके लिए, बाकी वरना फॉर्मूला तो आपके सामने लिखा ही है। इस फॉर्मूले को आपको याद रखना है, माइनस जी, और ये माइनस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस माइनस को मत भूल जाना। बस बच्चे जो होते हैं ना, क्योंकि बच्चों की गंदी आदत होती है कि फॉर्मूला याद कर लेते हैं पर नेगेटिव पॉजिटिव क्या होता है उसको याद नहीं करते, तो ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फॉर्मूले को अच्छे से आप याद रखेंगे, which is minus G M one M two by R.
चलिए अब आती है बात, हम सब जानते हैं कि जो potential energy होती है, कोई भी एनर्जी होती है, वो कैसी क्वांटिटी होती है आपकी, स्केलर क्वांटिटी होती है। कैसी क्वांटिटी होती है आपकी, स्केलर क्वांटिटी होती है, ठीक है। और स्केलर क्वांटिटी की अच्छी बात क्या होती है कि जब आपको इसको किसी और के साथ में ऐड करना है तो आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हो या डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। आपको उसमें ये सोचने की जरूरत नहीं कि मुझे वेक्टर एडिशन करना पड़ेगा या क्या ये परपेंडिकुलर तो नहीं है, अगर परपेंडिकुलर तो root A square plus B square ये सब करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं सोचना, कोई रिजल्टेंट के बारे में नहीं सोचना। तो अगर आपके पास में एक टाइम पे एक से ज्यादा मास रखे हुए, अगर आपके पास में एक टाइम पे एक से ज्यादा मास रखे हुए हैं तो उस टाइम पे आपको कुछ नहीं करना होगा, हर मास की अलग-अलग potential energy निकालनी है और उसको सीधे-सीधे क्या कर देना होगा, आपको ऐड कर देना होगा। हर मास की क्या निकालनी है आपको, अलग-अलग potential energy निकालनी है और उसको क्या करना होगा, सीधे-सीधे ऐड करना होगा। एक एग्जाम्पल के थ्रू, एग्जाम्पल आपकी बुक का एग्जाम्पल है, ठीक है, उसी को हम देखते हैं। नीट आईआईटी में थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन बन जाता है ये, पर उतना अच्छा क्वेश्चन एनसीईआरटी में नहीं है और ना बनाना है आपको। अब देखिए इस क्वेश्चन को मैं मेंशन कर रहा हूँ, यहाँ पे देखते हैं एक सेकेंड। चलिए, तो आपके सामने क्वेश्चन लिखा हुआ है, ठीक है, find the potential energy of a system of four particles placed at the vertices of a square of side L, also obtain the potential at the centre of the square. तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखते हैं अपन। अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, क्वेश्चन में ये बोल रखा है कि आपको potential energy निकालनी है एक सिस्टम ऑफ मासेस की, बहुत सारे सिस्टम आपको दे रखे हैं वहां पे, उनकी मासेस की आपको क्या निकालनी है, potential energy निकालनी है, ठीक है। चलिए देखिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक सेकेंड, हम्म, कौन सी, अ, कैसी फिगर दे रखी है आपको, एक स्क्वायर फिगर दे रखी है, तो एक स्क्वायर बना लेते हैं पहले तो यहाँ पे अपन। देखना इस क्वेश्चन को समझेंगे, थोड़ा सा क्वेश्चन बच्चों को कंफ्यूज करता है, इसलिए है आसान सा क्वेश्चन पर कंफ्यूज होते हैं पता नहीं बच्चे क्यों, उसको हम क्लियर करेंगे अभी। देखिए तो यहाँ पर आपका एक स्क्वायर बना दिया मैंने इस टाइप से, और इस स्क्वायर की जो लेंथ है सारी सारी स्क्वायर की सारी सेल बराबर ही होती है, तो वो एल एल आपको दे रखी है। अच्छी, चलिए अच्छी बात है। Find the potential energy of a system of four particles placed at the vertices of a side. उसने फोर पार्टिकल्स के बारे में कुछ खास कह नहीं रखा, तो हम ये मान लेते हैं कि सारे के सारे पार्टिकल किसके हैं, एम एम मास के। अगर दिए, अगर होता तो अलग-अलग आपको देता, अगर नहीं दे रहा है तो आप मान लो कि सारे के सारे क्या हैं आपके एम मास के हैं। तो मैं मान लेता हूं कि आपके एम मासेस के इक्वल मासेस के, क्योंकि इसने एग्जाम्पल समझाते हुए बताया ही नहीं कुछ, तो आपने क्या मान लिया कि हर वर्टेक्स पे आपके एम एम मास का क्या रखा हुआ है आपका, इस तरह रखा हुआ है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, अब मैं इसका लिखाना चाहूँ, मैं इसका potential energy निकालना चाहता हूँ। जब मैं इसकी potential energy निकालना चाहूंगा तो देखेंगे एक सेकेंड, तो आपका क्या है, इस पर potential निकालने, तो निकालने का तरीका क्या होता है वो सुनेगा पहले, बहुत इंपॉर्टेंट तरीका है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम सीधे ये चारों मास नहीं रखते, आप रख भी सकते हो तो कोई फर्क, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप सीधे चारों मास, हम इसका तरीका क्या होता है देखिए, हम क्या बोलते हैं कि इस तरह का स्क्वायर मुझे बनाना है, जो एग्जैक्ट तरीका है वो सुनिएगा। मुझे क्या करना है, इस तरह से बनाना है, ठीक है। मैं बोलता हूं कि मैं क्या करता हूं, इनफाइनाइट से पहले एक मास लेके आता हूं। इनफाइनाइट से पहले मैं एक मास यहाँ पे लेके आया, मैंने उसको यहाँ पे रख दिया, क्योंकि इनफाइनाइट से लाके रख रहा हूं और इस मास के अलावा कोई और मास है ही नहीं। तो अभी क्या potential energy है, अभी आपकी जीरो potential energy है अभी, ठीक है। हम ऐड करते चलेंगे। फिर मैंने क्या किया, इनफाइनाइट से दूसरा मास लेके आया, इसको यहाँ पे रख दिया, एक और मास लेके आया, उसको मैंने यहाँ पे रख दिया। अब क्योंकि दो मास प्रेजेंट हैं, उनके बीच का डिस्टेंस क्या है, एल है, तो इनके बीच की potential energy मैं क्या लिख सकता हूँ आपका minus G M one M two होता है ना, तो उसको मैं एम इंटू एम यानी जी एम स्क्वायर लिख सकता हूँ, अपॉन इनके बीच का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, एल लिख दिया। फिर मैं आप लेके आऊंगा आपका तीसरा मास। मैं जब तीसरा मास लेके आता हूँ, अब ध्यान देना, इसको भी इनफाइनाइट से लेके आऊँ, क्योंकि इनफाइनाइट से क्यों लाता हूँ कि इनफाइनाइट पोटेंशियल जीरो होती है। अब ध्यान देना, जब मैं तीसरा मास यहाँ पे लेके आता हूँ, अब तीसरे मास को बेटा ध्यान देना, बहुत अच्छी चीज है यहाँ पे, तीसरे मास को कहाँ कहाँ से potential energy मिल रही है। तीसरे मास, इसकी जब मैं बात कर रहा हूं तो इसको एक तो potential energy इसकी वजह से मिलेगी, जो इसकी वजह से मिलेगी मैं उसको क्या लिखता हूं, minus G M one M two यानी M square by L square, ठीक है। अब इसको ये भी तो बोलोगे सर इसकी वजह से भी तो मिलेगी, इसकी वजह से तो मिलेगी, हाँ बिल्कुल मिलेगी। और ये डिस्टेंस क्या होगा, ये होगा आपका रूट टू एल डिस्टेंस होगा, डायगोनल जो होता है रूट टू एल होता है ये। तो मैं इसको क्या लिखता हूँ यहाँ पे, सॉरी एल स्क्वायर नहीं होगा, यहाँ पे एल होता है ना, ये एल होता है बस, ठीक है। अब यहाँ पे तो मैं क्या लिखूंगा, minus G M one M two M square, और इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, रूट टू एल है। ये जो मैंने लिखा है ये मैंने किस पे लिखा है, ये मैंने इस वाले की वजह से लिखा है। इस वाले के आने के बाद में क्या होगा, इसको यहाँ से भी मिलेगी पोटेंशियल और यहाँ से भी मिलेगी, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब मैं चौथा मास लेके आता हूँ। जब मैं चौथा मास लेके आता हूँ, जब मैं चौथा मास बेटा यहाँ पे लेके आता हूँ एम, अब इसको कहाँ कहाँ से मिल रहा होगा, तो ध्यान देना, इसको एक तो मिलेगा आपका यहाँ से, इससे मिलेगा, ठीक है। जो इससे मिलेगा उसको अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ तो मैं क्या लिख पाऊंगा आपका, मैं यहाँ पे लिखाऊंगा, लिख पाऊंगा आपका यहाँ पे minus G M into M यानी एम स्क्वायर बाय कितना डिस्टेंस इनके बीच में, एल ही है, तो एल स्क्वायर को लिखता हूँ एल, ठीक है। इसकी वजह से हो गया, ठीक है। दूसरा इसको कहाँ से मिल रही होगी potential energy, दूसरी potential energy इसको मिल रही होगी यहाँ से, इसकी वजह से लिखता हूँ। जब इसकी वजह से लिखूंगा तो डिस्टेंस कितना है इनके बीच में, इनके बीच में डिस्टेंस एल ही है, तो मैं क्या लिखूंगा फिर से, minus G M square by L. अब ये भी हो गया, ठीक है। अब इसके पास और कौन बचा मास, इसके पास अगर थोड़ा ध्यान देंगे हम तो इसके पास में आपका ये वाला मास बचा है, ये वाला मास, ये वाला, और इसका कितना डिस्टेंस होगा, इसका डिस्टेंस कितना होगा यहाँ से, वो सर ये वाला डिस्टेंस होगा। ये कितना डिस्टेंस है, रूट टू एल है, तो उसकी potential energy क्या लिख पाऊंगा मैं, minus G M one M two या फिर एम स्क्वायर अपॉन डिस्टेंस क्या है, रूट टू एल, ठीक है। तो ये जो तीन मैंने लिखे हैं बेटा, ये मैंने तीन किस पे लिखे हैं, इस वाले पे लिखे हैं, इसकी वजह से, इसकी वजह से और इसकी वजह से लिखे हैं। समझ में आया बेटा मैंने कैसे लिखा ये?
हाँ जी।
ठीक है, इस तरह से लिख दिया। फिर उसके बाद क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। पहली बात तो मुझे सब में दिख रहा है कि सब में मुझे माइनस कॉमन दिख रहा है, जी कॉमन दिख रहा है, एम स्क्वायर कॉमन दिख रहा है, एल कॉमन दिख रहा है, सबका कॉमन निकाल लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद दिखा है यहाँ पर, इसको दिखता हूँ, ये जी तो जीरो, खैर इसको ये वन हो गया, ये भी क्या हो गया, वन हो गया, और आपका उसके बाद क्या हो गया, plus one by root two हो गया। फिर उसके बाद ये क्या हो गया, वन हो गया, फिर ये वन हो गया, और फिर यहाँ पे क्या हो गया, plus one by root two हो गया। तो टोटल क्या निकल के आ जाएगा, यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे तो minus G M square by L, और अंदर क्या बचेगा, एक दो तीन चार, four plus two by root two, और टू बाय रूट टू को मैं रूट टू लिखता हूँ, यू क्या निकल के आएगा आपका minus G M square by L, और यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा आपका, फोर प्लस रूट टू। समझ में आया मिश्रा कैसे किया मैंने क्वेश्चन?
हाँ जी।
ठीक है, फिर से मैं एक बार एनसीईआरटी की बुराई करना चाहूंगा। मैं एनसीईआरटी की बुराई बहुत कर रहा हूँ, इसका एक रीजन है, क्योंकि एनसीईआरटी ने पता नहीं अजीब तरीके से क्वेश्चन कर रखा है, उसने सीधे उठा के आंसर रख दिया आपके सामने, और बच्चे से वो एक्सपर्ट एक्सपेक्ट कर रहा है कि बच्चा समझ गया होगा। ठीक है, एग्जैक्ट जो तरीका होता है वो ये होता है कि आप दूर से किसी चीज को लेके आओ, वहां पे रखो, फिर दूसरा लेके आओ, फिर उसको देखो कहाँ कहाँ से आ रहा है, फिर तीसरा लेके आओ, उसको रखो कहाँ कहाँ से आ रहा है, इस तरह से आपका तरीका होता है। और वो एनसीईआरटी ने सीधे बोल दिया कि चारों को एक साथ रख दिया उसने, और फिर बोल दिया कि देखो सब एक दूसरे की वजह से निकाल लो। ऐसे नहीं होता क्वेश्चन, मतलब मुझे मजा नहीं आया एनसीईआरटी। एनसीईआरटी वैसे बहुत अच्छी तरीके से चीजों को लिखती है, पर एनसीईआरटी ने यहाँ पे थोड़ा सा गंदगी मचाई है, I don't know why. चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे अब सुनना, एक चीज है यहाँ पे, और वही गड़बड़ हो गई कि एनसीईआरटी ने उसको लिखा ही नहीं, एनसीईआरटी ने उसको लिखा ही नहीं, उसके उसका डेफिनेशन नहीं दी, और जबकि उसका मतलब उस पर क्वेश्चन पूछ लिया उसने। एनसीईआरटी ने उसकी डेफिनेशन नहीं दी, एनसीईआरटी ने उसके बारे में कुछ बताया नहीं, और एनसीईआरटी ने उस, उसके उसका आपसे क्वेश्चन पूछ लिया। जैसे एक एग्जांपल मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, इसी क्वेश्चन की बात करूँ। अब ये जो क्वेश्चन है बेटा, ये आपके एनसीईआरटी का ही है। अब एनसीईआरटी ने इस, देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा था, also obtain the potential at the centre of the square. ये पोटेंशियल कैसे पूछ लिया? पढ़ाया potential energy है, पढ़ाया उसने वर्क है, पढ़ाया फोर्स है, और पूछ क्या लिया पोटेंशियल। पोटेंशियल पढ़ाया नहीं आपने, एनसीईआरटी में तो कहीं पोटेंशियल का नाम भी नहीं दे रखा, तो वही गड़बड़ हो गई एनसीईआरटी से। अब पोटेंशियल के बारे में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल को अगर मैं बात करूं यहाँ पे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, जबकि आपके जो टर्म वन का सिलेबस है ना उसमें लिखा हुआ है, टर्म वन के सिलेबस में लिखा हुआ है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का नाम, लेकिन एनसीईआरटी में कहीं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्यों पता है? इसका रीजन वही है जो मैंने आपको बताया था। एक्चुअली में जो ऑर्डर होता है पहले पढ़ाने का, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पहले पढ़ाया जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पोटेंशियल, potential energy, वर्क सब पढ़ाया जाता है, तो वो वो पहले पढ़ाना चाहिए था, वो पहले पढ़ाना चाहिए था, उसके बाद हम ग्रेविटेशन पढ़ते हैं। लेकिन एनसीईआरटी तो एनसीईआरटी है भाई, उनके रूल्स हैं, ठीक है, उनकी पढ़ाई, उनका सिलेबस, उनके रूल्स। तो ग्रेविटेशन पोटेंशियल क्या होता है, तो सुनिए, मान लीजिए यहाँ पे क्या रखा है बेटा, एक मास रखा है। मान लीजिए यहाँ पे क्या रखा है, एक मास रखा है, ठीक है। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक टेस्ट मास लेके आता हूँ, टेस्ट मास एम वन, इसको हम बोलते हैं टेस्ट मास। टेस्ट मास एक ऐसा मास होता है जिसको हम सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए यूज करते हैं, उसका आपकी कैलकुलेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आपके फॉर्मूले में उसका नाम नहीं आना चाहिए। हम सिर्फ एम की शक्ति को चेक करना चाह रहे हैं कि एम के अंदर क्या-क्या शक्तियां हैं, उसको चेक करने के लिए हम एम लेके आते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे बताऊं तो यहाँ पे वही वाली चीज है कि ऐसे मैंने बोला ये हो गया, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल होता क्या है? तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है, मैं आपके सामने सीधे फॉर्मूला मेंशन, फॉर्मूला नहीं, मैं आपके सामने बता रहा हूँ, वो पोटेंशियल को आप याद रखें, इसका फॉर्मूला होता है यू अपॉन टेस्ट मास, ठीक है। मैं टेस्ट मास को मैंने एम वन बोला है तो आपको इस तरह लिखता हूँ, ये फॉर्मूला बेटा याद रखना हमेशा, potential is equal to U upon test mass. जैसे मैं आपको थोड़ा सा, मैं जानबूझ के ये चीज कर रहा हूँ कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का नाम मुझे इसलिए लेना पड़ रहा है क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में ही हम पहले पढ़ाते हैं, उसके बाद हम यहाँ पढ़ाते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो potential energy निकल के आती है उसका फॉर्मूला निकल के आता है आपका K Q one Q two by R. बिल्कुल ऐसे ही फॉर्मूला दिख रहा है ना, G M one M two by R type का दिख रहा है ना, वैसा ही है। और जब आप वहां पे बात करते हो, इसको हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और वहां पे आप जब लिखते हो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, वहां पे जब आप पोटेंशियल लिखते हो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, तो उसका फॉर्मूला निकल के आता है बेटा, आपको बस ये याद करना होता है यू अपॉन क्यू, जहां पे ये क्यू क्या होता है, इसको हम बोलते हैं टेस्ट चार्ज, टेस्ट चार्ज। और क्योंकि जब हम ये चीज, चीज बच्चों को पहले पढ़ा चुके होते हैं, उसके बाद हमारे लिए पोटेंशियल इस चैप्टर में पढ़ाना बहुत ईजी होता है, टेस्ट चार्ज, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या निकल के आता है, इसका फॉर्मूला निकल के आता है, टेस्ट चार्ज को हमने क्यू वन टाइप से मान लिया, तो इसका फॉर्मूला सिंपल निकल के आता है K Q by R, K Q by R formula निकल के आता है। On the same pattern, on the same pattern अगर मैं यहाँ पे बात करूं, आपके इस चैप्टर की भी बात करूं, तो इस चैप्टर में आपका चार्ज तो नहीं होता, इस चैप्टर में आप क्या होता है, मास होता है, तो हम यहाँ पे मास का नाम मेंशन करते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे क्या मेंशन करते हैं, आपका मास का नाम मेंशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे आपका क्या होगा कि वी अपॉन टेस्ट चार्ज। तो यहाँ पे आपका जो फॉर्मूला निकल के आता है कि इसका, इसका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या होगा, वो होता है V is equal to minus G, जैसे M into M one by R होगा, ये होगी potential energy divided by M one test mass, तो उससे सी कट जाएगा, तो आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का फॉर्मूला निकल के आता है बेटा minus G M by R. ये फॉर्मूला निकल के आता है आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का, ठीक है। अब सुनिए, अब उसने इस सवाल में, उसने इस सवाल में एक चीज पूछी हुई थी जो मैंने पीछे आपका सवाल छोड़ रखा है। इस सवाल में उसने बोला था कि जैसे ये स्क्वायर प्लेट है, तो बोलता है कि इसके सेंटर पे, इसके सेंटर पे कितना होगा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, तो आपको क्या पता है, मैंने अभी बताया कि ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है बेटा। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है, अगर मुझे निकालना है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है वी, वो क्या हो जाएगा, वो minus G M upon R होता है। ये मैंने जो लिखा है ना बेटा, ये किसी एक के लिए लिखा है, एक बॉडी की वजह से। और क्योंकि जो पोटेंशियल होता है ये भी क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है, तो अगर आपको बहुत सारे सिस्टम की निकालना है पोटेंशियल तो आप सीधे ऐड कर दोगे। तो जो आपका सवाल यहाँ पे दे रखा था उसको अगर मैं वापस से बना दूं तो जैसे यहाँ पे एक स्क्वायर बना हुआ था और स्क्वायर में क्या था आपका, यहाँ पे अलग अलग मास रखे हुए हैं। स्क्वायर पे क्या है, यहाँ पे अलग अलग मास रखे हुए हैं। यहाँ पे आपका एम है, यहाँ पे आपका एम है और यहाँ पे आपका एम है, यहाँ पे आपका एम है। ठीक है, पोटेंशियल को दूसरे मास से कोई फर्क नहीं पड़ता। पोटेंशियल को ये होता है कि मेरी वजह से कितना वहां पे पोटेंशियल जनरेट हो रहा है बस। तो मुझे कहां पे निकालना है, सेंटर पे। ठीक है, तो सेंटर की दूरी निकालनी होगी आपको हर जगह से। ठीक है, यहाँ पे, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, इस तरह से। ठीक है, ऑब्वियसली हर जगह एक बराबर ही है ना। अगर मैं बात करूँ तो ये आर होगा, ये आर होगा, ये आर होगा, क्योंकि डायगोनल का आधा है सबके लिए बराबर होगा। और इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, डायगोनल की आधी, तो डायगोनल बाय टू। तो इसकी लेंथ क्या निकल के आ जाएगी आपकी, इसकी लेंथ निकल के आ जाएगी बेटा आपके लिए, आ, ये निकल के आ गई ना root two L by two, ये निकल के आ गई आपकी लेंथ फ्रॉम सेंटर। तो अगर मुझे पोटेंशियल लिखना है, सिस्टम का पोटेंशियल याद रखेंगे, तो मैं वो किसकी वजह से लिखूंगा, मैं वो आपका वी वन ऐसे वी टू, ऐसे वी थ्री और ऐसे ही वी फोर, चारों की वजह से लिखूंगा, क्योंकि यहाँ पे सारे डिस्टेंस आपके बराबर हैं, सारे मास आपके बराबर हैं, तो मैं इतना बोल सकता हूँ कि वी वन, वी टू और वी थ्री और वी फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, सबकी बराबर हो जाएगी। तो मैं वी को क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे आपका फोर इंटू वी वन लिख सकता हूँ। तो वी जो नेट की बात कर लेते हैं, चलिए आप नेट लिखते हैं ताकि आपको फर्क दिखे। तो वी नेट क्या हो जाएगा, फोर वी वन. अब वी वन क्या होता है, वो उसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, minus G M by R. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ minus G M by R. R की वैल्यू कितनी है यहाँ पे बेटा, root two L by two. ठीक है, आर की वैल्यू कितनी है आपकी, माइनस जी एम बाय यहाँ पे हो जाएगा रूट टू और यहाँ पे एल बाय टू, मतलब एल बाय टू मतलब ऊपर चले जाएगा टू। तो ये टू अगर मैं कैंसिल आउट करना चाहूंगा तो ये निकल के आ जाएगा minus four root two G M by L. This will be the formula, this will be the answer of gravitational potential. समझ में आया नहीं आया बेटा?
हाँ सर।
ठीक है, थोड़ा सा मैं फिर से कह रहा हूँ, न्यूमेरिकल आप पहली बार इन चीजों को देख रहे हो, पहली बार इन चीजों को देख रहे हो तो थोड़ा सा हार्ड लगेगा, लेकिन विद प्रैक्टिस हम बाद में जब आपके न्यूमेरिकल्स करने जाएंगे तो हम और प्रैक्टिस से इन सारे क्वेश्चन को अच्छे से कर सकते हैं, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं, ना डरना है आपको। चलिए हम आगे चलते हैं आपका। ठीक है, जो potential energy का यूज है हम उस पर चलते हैं कि potential energy किस लिए इस्तेमाल होती है। ठीक है, उस पर बात करेंगे, एक सेकंड रुकेंगे। हम्म, चलिए नेक्स्ट जो टॉपिक है काफी इंपॉर्टेंट चीज है, इसको हम समझते हैं। अच्छा, अगर हम अर्थ के केस में, अगर हम अर्थ के केस में आपका लिखना चाहते हैं potential energy को, तो मैं कैसे लिख पाऊंगा आपका, मैं लिख सकता हूं वहां पे, देखिए अब मैं यहां पे बात कर रहा हूं ग्रेविटेशनल potential energy of earth, earth के लिए मैं बात करता हूं, ठीक है। तो अर्थ पे मान लीजिए आपका अर्थ तो बड़ी है, इस तरह से बड़ी है अर्थ है आपकी, और कोई ऑब्जेक्ट, अब आप धरती के अंदर घुसाने वाली बात नहीं कर रहे, आप ऐसा नहीं बात करोगे अंदर घुस जाए तो क्या होगा, बाहर नहीं, आपकी जो बॉडी होगी, जो भी बॉडी होगी वो बाहर ही होगी। तो ये एम हो गया और ये आपका एम ई हो गया, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस क्या होगा, हमेशा हम सेंटर से लेकर, जब बड़ी बॉडी आती है तो सेंटर से बात करते हैं ना, ये कैपिटल आर ही होगा रेडियस ऑफ अर्थ, ये यहाँ से आपका सरफेस से डिस्टेंस है एच है, मैंने कहा था इसके बारे में हम वापस से पढ़ेंगे। और ये डिस्टेंस को मैं क्या बोलता हूँ, अभी के लिए मैं आर बोल देता हूँ, इस डिस्टेंस को मैं क्या बोलता हूँ, अभी के लिए आर बोलता हूँ। तो मैंने आपको जो, अ, potential energy का फॉर्मूला बताया था बेटा, potential energy का फॉर्मूला क्या बताया था, U is equal to minus G M one M two by R बताया था, M one M two by R. बस अब हम क्या करेंगे, इनमें से जो एम वन है उसको हम अर्थ का मास रख देंगे, ठीक है, और यहाँ पर जो आपका एम टू है, ठीक है, इसको हम क्या रख देंगे, इसको हम स्मॉल मास रख देंगे, और आर क्या हो जाएगा यहाँ पे, वो आपका आर ई प्लस एच हो जाएगा, आर ई प्लस एच हो जाएगा। तो जब अर्थ के केस में हम इसको लिखना चाहेंगे तो हम क्या लिखते हैं, माइनस जी, कोई याद करने की जरूरत नहीं है, आप बस इसको ये वाला फॉर्मूला याद रखो, उसमें बस वैल्यू पुट करें, G M E M by यहाँ पे हो जाएगा R E plus H. This is the potential energy, this is the potential energy, this is the potential energy of earth. पर वही वाली बात है, हम हमेशा ये भी याद रखेंगे साथ में क्या कि at R tends to infinity, जब आप बहुत दूर पहुंच जाओगे तो वहां पे आपने यू को क्या मान रखा है, जीरो मान रखा है, ठीक है। ये चीज मेंशन करना जरूरी हो जाती है क्योंकि आप रेफरेंस के बिना कभी भी अकेली potential energy डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। तो इस तरह से मैं potential energy of earth को डिफाइन कर सकता हूँ। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट होती है बेटा आपका जिसको बोलते हैं हम escape speed, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है एस्केप। कोई एस्केप वेलोसिटी बोलता है, कोई escape speed बोलता है, जो मन करे वो बोलिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Escape speed, ठीक है, समझेंगे। Escape speed क्या होती है, इसको मैं आपका वीई के नाम से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वीई के नाम से। कुछ किताब वीईसी, कुछ किताबें वीईएससी लिख देती हैं, कुछ किताबें वीई लिखती हैं, कुछ किताबें वी मिनिमम इस तरह से वी वन मिनिमम वन लिखती हैं, उससे कोई मतलब नहीं है, आप बस सुनिए क्या होता है। अब escape speed है क्या? Escape speed एक ऐसी स्पीड होती है जो आपको अगर मैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर यहाँ पे अर्थ के ऊपर बैठे हुए हो, यहाँ पे अर्थ के ऊपर बैठे हुए हो, तो जब आप यहाँ पे अर्थ के ऊपर यहाँ बैठे हो, किसी ऑब्जेक्ट को आप जब फेंकोगे तो जब आप जितना भी स्पीड से फेंकोगे वो लौट के वापस अर्थ पे आ जाएगी, राइट, अर्थ पे लौट के आ गई। आपने बहुत स्पीड से यहाँ से फेंका, इस तरह से फेंका कि ये अर्थ से अर्थ पे वापस लौट के आ जाती है। तो इस तरह के मोशन को हम क्या बोलते हैं, आपका प्रोजेक्टाइल मोशन बोलते हैं। इस तरह के मोशन को बेटा हम क्या बोलते हैं, आपका प्रोजेक्टाइल मोशन, कि आपका इस तरह से पाथ लेके वापस से अर्थ पे गिर जाती है। लेकिन अब मैं चाहता हूं कि मैं इसको इतनी स्पीड से फेंकूं, इतनी स्पीड से फेंकूं कि आपको मैं इसको इतनी स्पीड से फेंकूं, इतनी ज्यादा स्पीड से फेंकूं कि ये आपका दूर जाए और फिर ये दूर चली जाए, फिर ये लौट के ही ना आए, ठीक है, ये लौट के ही ना आए, लौट के ना आए इसका मतलब क्या है कि ये आपकी एस्केप कर जाए, escape from earth's gravitational field, आपने उसको इतनी स्पीड से फेंका कि that it escapes from earth's gravitational field. आप चाहते हो कि अर्थ की ग्रेविटेशनल फील्ड से ही दूर चली जाए, मतलब दूर का मतलब, और दूर अगर किसी चीज को मुझे किसी के ग्रेविटेशनल फील्ड से दूर भेजना है तो मैंने इसका मतलब, मेरा मतलब क्या है कि मैं कहाँ भेजना चाहता हूँ उसको, इनफाइनाइट भेजना चाहता हूँ। इनफाइनाइट पे जाके आप ग्रेविटेशनल फील्ड को किसी की क्या मान सकते हो, लगभग जीरो मान सकते हो, ठीक है। तो ये सिंपल सी बात है कि मैं बोलना चाहता हूँ कि जब हम किसी चीज को फेंकते हैं तो वापस से अर्थ पे आके गिर जाता है, बट अगर हम बहुत स्पीड को बढ़ा दें, इतनी स्पीड बढ़ा दें कि it will go out of the earth gravitational field, then it is called as कि जो, जो स्पीड आपने दी है ना, जो इनिशियल स्पीड आपने उसको दी है वो क्या होगी, उसको हम बोलेंगे आपकी escape speed, ठीक है। अगर ऐसा कुछ हो गया, मतलब इस वाले केस में तो आपने ऐसे फेंका तो ये लटक के आगे वापस, ठीक है, लेकिन आपने कोई ऐसी स्पीड, इस स्पीड को इतना बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया कि it comes out of the gravitational field of the earth, तो मैं बोलूँगा कि ये इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे escape speed, ठीक है। अब देखो, अब समझना बात को, हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, कैसे निकालेंगे इस, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है कि इसको कैसे निकालेंगे। देखिए, तो मैं मान लेता हूँ कि ये आपका इनिशियल पॉइंट है, ये आपका इनिशियल पॉइंट है और ये क्या है आपका फाइनल पॉइंट है। इनफाइनाइट को मैंने क्या मान लिया, आपका फाइनल पॉइंट मान लिया। ध्यान देना, तो मैंने बोला क्योंकि अर्थ आपका एक ग्रेविटेशनल फील्ड है और, और ग्रेविटेशन कैसा होता है, कंजर्वेटिव फील्ड होता है, there is no loss of energy. तो यहाँ पे क्योंकि आपका जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो कैसा होता है, वो एक कंजर्वेटिव फोर्स है। और मैंने कहा कि जब भी आपके फोर्स किसी बॉडी पे सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव लग रहे होते हैं तो वहाँ पर आपको क्या होती है, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहती है। आपको याद है बेटा मीशा, मैकेनिकल एनर्जी का मतलब क्या होता है? मैकेनिकल एनर्जी का मतलब क्या होता है?
कि मतलब अ, अ,
सही बोल रही हो, बोलो बस तुम। क्या होती है मैकेनिकल एनर्जी?
मतलब कोई अ, मैं कुछ लाइक उसमें एनर्जी कितनी लगी है। हाँ।
तो वर्क पावर एनर्जी में मैंने आपको ये चीज बताई थी कि जब भी आप मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन करते हो तो उसकी कंडीशन क्या होती है कि आपका फोर्स कौन सा होना चाहिए वहाँ पे। ये सारी चीजें आप पहले पढ़ चुके हैं, इनको रिवाइज करो अच्छे से। जब आपकी बॉडी पे सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स लग रहे होते हैं, then in that case you can apply mechanical energy conservation. आपकी बुक ने इसको सिंपल एनर्जी कंजर्वेशन बोल रखा है क्योंकि आपको लॉस ही नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आप सिंपल इसको एनर्जी कंजर्वेशन भी बोल सकते हो या मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन, एक ही बात है। तो मैकेनिकल एनर्जी होती क्या है, it is the sum of kinetic energy plus potential energy. तो मैं ये बोल सकता हूँ कि आपका, क्योंकि यहाँ पे मैं ये बोलता हूँ कि initial mechanical energy is equal to क्या हो जाएगा, final mechanical energy. इसको मैं क्या लिखता हूँ, kinetic energy initial plus potential energy initial is equal to kinetic energy final plus potential energy final. मैं इस तरह से इसको लिख सकता हूँ। अब ध्यान देंगे, जब इनिशियल जगह पे मैंने इसको छोड़ा है तो उसके पास में स्पीड कितनी है, वी ई स्पीड है। तो मैं इसको बोल सकता हूँ, अभी एक काम करते हैं, इसको हम वी ई नहीं मानते, इसको हम क्या मान लेते हैं अभी के लिए हमने, क्योंकि हमें नहीं पता है कि वी क्या है, तो हम इसको अभी क्या कर देते हैं, सिंपल सिंपल ऐसे ही बोल देते हैं, इसको हम बोल देते हैं आपका वी वन बोल देते हैं एक टाइप से अभी के लिए। इसको हम सिंपल अभी बोलते हैं वी वन, ताकि आपको ये रहे कि अभी हमें नहीं पता एस्केप क्या होती है, हमने वी वन मान लिया कि हमने कितनी स्पीड से फेंका, वी वन से फेंका, ठीक है। तो जब मैं यहाँ पे लिखता हूँ इसको तो मैं लिख पाऊंगा यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, half M V one square, जो एम क्या है इस बॉडी, छोटी सी बॉडी का मास, वी वन स्क्वायर। अब ध्यान देना, potential energy का फॉर्मूला क्या होता है, अर्थ की वजह से minus G M one, sorry M E small M divided by, अभी इस जगह पे, अभी कहां पर है आपकी बॉडी, अभी अर्थ की बिल्कुल क्लोज है ना, तो यहाँ का डिस्टेंस क्या लिखूंगा मैं, आर ई लिख सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने बोला था ना ये वाला था फॉर्मूला। तो जब आपका अर्थ सरफेस पे होगा, अर्थ की सरफेस पे अगर बॉडी रखी है, तो उस टाइम पे आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिंपल आपकी आर ई ही हो जाएगी, यानी एच की वैल्यू क्या ले ली अपन, जीरो ले ली, तो उस टाइम पे आपका यू क्या हो जाएगा, minus G M E M by simple R E हो जाएगा, ठीक है। तो अभी क्योंकि आपकी बॉडी अर्थ की सरफेस पे ही रखी है तो इसका potential energy हो जाएगी is equal to, is equal to kinetic energy final. जब यहां पर कहीं पहुंच गई तो लेट से इस टाइम इसकी वेलोसिटी कुछ we to है, जब इतना दूर पहुंच गई, लेट से इनफाइनाइट पहुंचने के बाद इसकी वेलोसिटी we to हो गई, हमें नहीं पता कितनी, बस हम लिख रहे हैं half M V two square plus, जब इनफाइनाइट पे हो जाती है तो हम जानते हैं इनफाइनाइट पे potential energy क्या होती है, जीरो होती है। We know कि एट इनफाइनाइट potential energy क्या होती है, जीरो होती है, तो हमने यहाँ पे जीरो लिख दिया। अब इसको मैं थोड़ा सा रिफाइन करता हूँ, तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ आपका half M V one square minus G capital M E M by R E is equal to half M V two square. चलिए बहुत अच्छी बात है। क्या यहाँ से मैं एम स्मॉल एम को यहाँ से और यहाँ से और यहाँ से काट सकता हूँ, तो जो बचा पार्ट है मैं उसको यहाँ पे आपके सामने लिख रहा हूँ, हाफ एम तो कट गया है आपका, half V one square minus G M E by R E is equal to half V two square, ठीक है। मेरे को मेरा मेन मोटिव था वी वन निकालना, तो मैं वी वन को अगर लिखना चाहता हूँ तो वी वन को अकेला छोड़ता हूँ, बाकी सारी चीज़ को ले जाता हूँ। तो यहाँ हो जाएगा half, half V two square plus G capital M E by R E. ये हाफ को भी हटाता हूँ यहाँ से, तो वी वन का स्क्वायर इज इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा आपका वी टू का square plus G M E by R E, ठीक है। तो वी वन क्या निकल के आ जाएगा यहाँ से, V one will come out to be root of under root V two square plus G M E by R E. ठीक है, समझ में आया बेटा इतना जो भी मैंने किया है?
हम्म हाँ जी।
अब सुनिए, अब मैं बात करूंगा escape speed की। अब escape speed क्या होती है? Escape speed is that, it is that minimum initial velocity या minimum, minimum initial speed so that, so that the body just reaches out of Earth's gravitational field. Earth's gravitational field. मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि आपकी escape speed क्या होती है? It is that minimum initial speed. ये वो v1 की मिनिमम वैल्यू है, इस v1 की क्या है वो मिनिमम वैल्यू है, ताकि आपका बॉडी कैसे भी करके आपका ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चले जाए। और ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर जाने का मतलब क्या है? टू इन्फिनिटी, बस इन्फिनिटी में पहुंच जाए। उसके बाद क्या कर रही है मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं कि मुझे मतलब नहीं है कि एक बार मैंने ये दे दिया, उसके बाद मुझे मतलब नहीं है कि वो इन्फाइनाइट पे जाकर रुक रही है कि चल रही है या जो करना है उसे करे, मुझे कोई मतलब नहीं है, लेकिन मुझे मिनिमम वैल्यू चाहिए। तो अगर मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है इसकी, इसकी मुझे मिनिमम वैल्यू निकालनी है, ठीक है, तो देखिए मैं जी को जीरो नहीं कर सकता, एम ई को जीरो नहीं कर सकता, इसको कुछ नहीं कर सकता, इसको मैं जीरो कर सकता हूँ। लेकिन मैं बोलता हूँ कि लेट से कि मिनिमम के लिए आपने क्या बोला, लेट से कि वो इनफाइनाइट पे क्या पहुंच गई, इनफाइनाइट पे वो जीरो हो गई इसकी वैल्यू, कि हमने क्या मान लिया, let v two is zero. जब आपके इनफाइनाइट पे पहुंच जाती है, हमने मान लिया लेट से जीरो हो गई, तो अगर ये जीरो हो गई उस केस में मैं इस we one को क्या लिख पाऊंगा, we one minimum लिख सकता हूं। और इस we one minimum को ही मैं क्या बोलता हूँ, वी ई बोलता हूँ। ये वो मिनिमम स्पीड है जिससे किसी बॉडी को मैं अगर अर्थ की सरफेस फेंकूं तो वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर हो जाएगी, तो ये हो जाएगा। तो यहाँ से we to square क्या हो जाएगा, ये हट जाएगा, जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या आपका G capital M E by R E. तो यहाँ से वी ई का फॉर्मूला मैं फिर से कह रहा हूँ, कुछ लोग वी ई लिखते हैं, कुछ लोग उसको वी ई एस सी लिखते हैं, कुछ लोग उसको we one minimum लिखते हैं। तो जो मन है वो लिखो, लेकिन फॉर्मूला जो है वो रटा हुआ होना चाहिए। And its formula is under root capital G M E by R E. This is the formula of escape speed. ठीक है, ये फॉर्मूला आपको रटा हुआ होना चाहिए। लेकिन एक दिक्कत है, दिक्कत क्या है, हमने इस चैप्टर में जितने भी फॉर्मूले लिखे हैं, चाहे आपने याद किया हो जी के फॉर्मूले, जी डैश के जो फॉर्मूले लिखे थे उसको हमने जी के टर्म्स में लिखा था। हर फॉर्मूले को हम स्मॉल जी के टर्म्स में लिखना चाहते हैं, हर फॉर्मूले को हम क्या चाहते हैं, स्मॉल जी के टर्म्स में लिखना चाहते हैं। तो क्यों ना हम इस फॉर्मूले को भी क्या स्मॉल जी के टर्म्स में लिख सकते हैं, लेट्स ट्राई। तो मैंने बोला कि सर वी ई का फॉर्मूला क्या निकल के आया आपका, it is capital G M E by R. और मैं जानता हूँ कि जो स्मॉल जी का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है capital G M E by R E square, ये फॉर्मूला होता है। हाँ सर, ये होता है। तो अगर मुझे इसको कन्वर्जन करना है तो एक काम करता हूँ, ऊपर आर से मल्टीप्लाई करता हूँ, नीचे भी आर से मल्टीप्लाई करता हूँ। अगर ऐसा करूँगा तो मेरा क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये निकल के आ जाएगा G capital M E by R E का स्क्वायर इंटू आर. अब ये क्या है आपका, ये आपका स्मॉल जी है, ये क्या है आपका, ये स्मॉल जी है। अगर ये स्मॉल जी है तो यही फॉर्मूला आपका क्या निकल के आ जाएगा, वी ई का फॉर्मूला निकल के आ जाएगा अंडर रूट जी आर. ठीक है, अब सुनो, आपको याद करना होगा escape speed का फॉर्मूला। अगर आपको याद करना है तो आपको दो फॉर्मूले याद करने हैं, क्योंकि मैक्सिमम टाइम आपके स्मॉल जी के टर्म्स में फॉर्मूले याद करने के लिए बोला जाता है, तो उसके हिसाब से आपको फॉर्मूले, दो फॉर्मूले escape speed के, प्रूफ इसका याद होना चाहिए, प्रूफ अगर पता होना चाहिए, लेकिन क्योंकि आपके ऑब्जेक्टिव पेपर आ रहा है तो इतना, इतना ज़्यादा माइंड नहीं करना है। जो escape speed का फॉर्मूला होता है, इसके दो फॉर्मूले होंगे, under root G capital G M E by R E, लेकिन हम मैक्सिमम टाइम स्मॉल जी में सारे फॉर्मूले लिखना चाहते हैं तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा small G into R E. This will be the formula of escape speed. ये वो मिनिमम स्पीड है जो आप अर्थ सरफेस से किसी बॉडी को दोगे ताकि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर हो जाए, ताकि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से क्या हो जाए, आपकी बाहर हो जाए। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, और ये दोनों ही फॉर्मूले आपको बिल्कुल रटे हुए होने चाहिए, रटे हुए होंगे तो भी तही तभी आपको हेल्पफुल होगा। और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, फिर से बता दूँ, क्योंकि आगे कुछ फॉर्मूले और आने वाले हैं, उनको भी हमें, उनको हम भी हम रूट, रूट जी के फॉर्म में रखने वाले हैं। आगे आपकी स्पीड, सैटेलाइट की स्पीड आएगी आपकी, हम उसकी बात करेंगे तो उसमें भी आपका ये फॉर्मूला, इस तरह का कुछ फॉर्मूला निकल के आएगा। तो अगर ये फॉर्मूला आपको याद रहेगा तो वहां पे आपको हेल्पफुल रहेगा। अब थोड़ी सी अगर बात करें यहाँ पे अपन, थोड़ी सी बात करें अपन नोट पॉइंट की तरह, ठीक है। अगर हम बात करें फॉर अर्थ, देखो निकाला तो हमने अर्थ के लिए ही है, मैं फिर से वही वाली बात बताने वाला हूँ, निकाला तो हमने अर्थ के लिए, तो अर्थ के लिए क्या फॉर्मूला निकल के आ रहा है आपका, अर्थ के लिए जो फॉर्मूला निकल के आ रहा है आपका we escape का, वो क्या है, वो under root capital G M E by R E निकल के आया है, ठीक है, जिसको हम root of G into R E भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ अदर प्लैनेट्स के लिए, फॉर, फॉर अदर प्लैनेट्स के लिए लिखना होगा तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। फॉर अदर प्लैनेट्स और सैटेलाइट्स, और सैटेलाइट के लिए अगर आपको इसी फॉर्मूले, फॉर्मूले के इसको लिखना है, इस फॉर्मूले को, तो आपको डरने वाली बात नहीं है, वी ई लिखो। आपको बाकी जो चीज़ कांस्टेंट होती है वो सबके लिए होती है, जी तो सबके लिए सेम होगा, बस यहाँ पे एम की जगह पे क्या आ जाएगा, उस प्लेनेट का या उस सैटेलाइट का मास आ जाएगा, डिवाइडेड बाय आर की जगह उस प्लेनेट का आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली जी, जी भी हर प्लेनेट का अलग होता है, तो जी प्लेनेट का आ जाएगा और आर भी क्या आ जाएगा, प्लेनेट का आ जाएगा। बस ये वाली बात आपको समझानी थी अच्छे से। मैं ये बोलना चाह रहा हूं आपको कि आप किसी और प्लेनेट के लिए भी escape speed निकाल सकते हो, लेकिन अर्थ की जो वैल्यू होती है, अगर मैं जी की वैल्यू को क्या रख देता हूँ 9.8 रख देता हूँ और आर की वैल्यू को 6400 इंटू टेन की पावर थ्री रख देता हूँ तो आपको ये याद होना चाहिए कि अर्थ की जो escape speed होती है, अर्थ की जो escape speed होती है, इसकी वैल्यू इंपॉर्टेंट है, याद होनी चाहिए, it is 11.2 kilometre पर सेकंड। जो रॉकेट आप छोड़ते हो ना, जब सैटेलाइट आपको स्पेस में पहुंचानी होती है, तो जो रॉकेट को आप स्पीड देते हो, इनिशियल स्पीड, वो इससे भी ज़्यादा होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगी तभी वो आपके अर्थ की ग्रेविटेशनल स्पीड से बाहर जाके वहाँ पे काम कर सकता है। लेकिन इसके थोड़े कम होने से भी काम चल जाता है, वो क्यों होता है हम बाद में बात करेंगे। तो ये वैल्यू याद होनी चाहिए, जब हम इसकी वैल्यू ये रखते हैं तो ये ऐसा निकल के आता है। अगर हम पर्टिकुलरली एग्जाम्पल लेके मून की बात करें, हम मून की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, तो जब हम अगर, अगर मून की बात करना चाहते हैं तो मून के लिए बस हमें क्या करना होगा, मून के लिए जो मून का आ, क्या कहते हैं, जो मून का वो होता है रेडियस होता है, वो अर्थ का वन बाय फोर टाइम्स लगभग होता है। जो मून का रेडियस होता है वो अर्थ का लगभग वन बाय फोर टाइम्स होता है। तो अगर हम वही वैल्यू यहाँ पे रखना चाहते हैं, अगर मैं मून के लिए बात करता हूँ तो ये याद रखेंगे जो are of moon होता है वो are of अर्थ का लगभग वन बाय फोर होता है, और जो जी ऑफ मून होता है, ये तो मैं कल बताया था, वो क्या होता है, वो जी बाय सिक्स होता है, अर्थ के कंपेरिजन में होता है। तो जब मैं इन वैल्यूज को पुट करता हूँ तो मेरा मून के लिए escape speed क्या निकल के आएगी, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कैप, स्मॉल कैपिटल जी वाला ना यूज करें स्मॉल वाला करें तो जी ऑफ मून रखेंगे यहाँ पे, हम मून के लिए बात कर रहे हैं, इंटू are of moon रखेंगे यहाँ पे। जब इनकी वैल्यू को हम पुट करते हैं तो ये निकल के आता है लगभग 2.3 किलोमीटर पर सेकेंड। ये निकल के आता है लगभग 2.3 किलोमीटर पर सेकेंड। लगभग हम बात करें, लगभग देखो ये 2 है और ये 11 है, तो लगभग 2.3 है ना, तो लगभग 5 टाइम्स कम आता है। तो मैं इसको बोलता हूँ लगभग अर्थ के, अर्थ के 5 टाइम्स कम निकल के आता है। तो ये कुछ स्पेशल वैल्यूज है जो आपको अगर याद रहेंगी तो अच्छी बात है, वरना मैं ये कह रहा हूँ कि याद करने की कोई जरूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा याद, अर्थ के लिए याद कर लेना बस, अर्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी मून मून तो मैंने एग्जाम्पल की फॉर्म में लिखवाया, मैंने कोई कंसेप्ट की फॉर्म में नहीं समझा रहा मैं इसको। तो मून का ये होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमने escape speed पढ़ी, तो escape speed बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसके अर्थ, इसके बहुत अच्छे अच्छे सवाल भी बनते हैं और बहुत हार्ड हार्ड लेवल के इसके न्यूमेरिकल्स भी बनते हैं। इस न्यूमेरिकल्स को हम नेक्स्ट क्लास में ट्राई करेंगे आपको करवाने का, क्योंकि फिर कुछ ज़्यादा ही हार्ड हो जाएगी चीज़ें, तो उतना अभी अच्छा नहीं है। नेक्स्ट ये टॉपिक जो था अच्छा टॉपिक था ग्रेविटेशनल potential energy, इसको अच्छे से समझना, क्योंकि gravitational potential energy plus escape speed हमने दोनों पढ़े हैं यहाँ पे। अब इन, अब हमें नेक्स्ट जो टॉपिक पढ़ना है वो नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, वो है आपका earth satellites. Very very important topic earth satellites. आपकी अर्थ सैटेलाइट कैसे होती है, उनका टाइम पीरियड क्या होता है, अर्थ के पास एक नेचुरल सैटेलाइट भी है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स भी होती हैं, कितने टाइम पीरियड का होता है और कितना उनका ओमेगा होता है, कितनी स्पीड होती है, और ये सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, कैसे फोर्स उनके ऊपर लग रहे होते हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। दूसरी बात, दो टाइप की जो सैटेलाइट होती है खास, एक होती है आपकी पोलर सैटेलाइट और एक होती है जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। इनमें क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या फ़र्क होते हैं, क्या इंपॉर्टेंस होती है, इनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। तो बेटा आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ रहे हैं। आज की क्लास में हमने ग्रेविटेशनल potential energy के बारे में बहुत डिटेल में बात करी है, उस पर एक क्वेश्चन भी किया था, और दूसरी बात हमने escape speed के बारे में करी, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हमने जो टॉपिक मैंने आपको बताया वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास।